नमस्कार दोस्तों, Welcome to Steady IQ, मैं Dr. Ravigari Steady Platform में आप सब का स्वागत करता हूँ, दोस्तों आगे बढ़ते हुए हम August 2018 मन्द पर आते हैं और यहां Environment Ecology और Biodiversity से जुड़ हुए ऐसे कौन से Current Affairs के शूज हैं, उन पर हम बात करने वाले हैं, तो यहां आए स्टार्ट करते हैं, Target Pril के discussion कर रहे हैं, so let us start दोस्तों, पहले मैं आपको बता दूँ, जिन chapters को आपको पढ़ना होता है, आप सब जानते हैं, in the beginning, दो मिनट में मैं इन सारे chapters के नाम आपको बताता हूँ, क्योंकि काफी लोग ऐसे हैं, जो अभी नए students हैं, जो मेरे साथ यहां जोड़ रहे हैं, त और इन ही chapters के related issues और यानि उनका basic, उनका concepts, उनका applied और प्लस उन ही पर अधारित इनके समसामिकी यानि current affairs को लेकर हमें आगे बढ़ते रहना है, जब तक आपका final destination या आपका selection नहीं हो जाता है, सुआए दोस्तों, यहां पे कौन-कौन से chapters उस बारे में हम लोग बात करते है पहले यहां पर एक unit है, जहां basic of ecology और isolated concepts है, जहां पर आपको बता दूँ current affairs से प्रश्न नहा के बराबर होते हैं, लेकिन traditional parts में आपे question दिये जाते हैं, दूसरा unit है climate change और various climatic parameters है, इस पर current affairs और basics और applied तीनों तरह के questions होते हैं, यहां पर current affairs में question आपको मिलेंगे, तीसरा unit है जहां पर different international conference है, उनसे जुड़ो different summits है, यहां पर आपको traditional questions भी हैं और plus current affairs बहुत आयत में मिलते हैं, बहुत जादा वात्रा में आप प्रश्न बनते हैं, और सबसरा important topic भी आपके इस लेवस में, आपके पूरे environment में यही chapter है, unit chart जहां पर different तरह regularity bodies, different laws और different acts को पढ़ने हैं, यह भी बहुत important topic है, यहां पर भी basic applied और यहां पर भी current affairs बनते हैं, यह different chapters हैं जिस units के अंदर आपको मिलेंगे, आगे बढ़ते हैं, अगला unit जो है जिसको हम कहते हैं, environmental impact assessment, इस unit का कहीं पर भी main, plims के paper में कोई weightage नहीं है, आस तक कोई भी प्रश्न नहीं पूछा गया यह आपको limbs और means दोनों के लिए जरूरी है, और यहां पर basic applied के साथ current affairs पे भी questions होते हैं, अगला जो biomes, natural vegetation, plastic reason के बारे में बात करते हैं, यह एक applied areas है, और एक तरह से बोलो तो यह environment के साथ जुड़ा हुआ है, इसको environmental geography के अंदर consider करेंगे, यहां पे भी प्रश्न होते हैं, अगला topic, biodiversity, wildlife conservation और species recovery program जो भारत में चलाए जारे हैं, यहां पीछे मैंने आपको 4 नए species recovery program में, 4 नए species के बारे में बताया था, यह प्रश्न आपके paper है, most important है, पिछला वीडियो गर आपने नहीं देखा, तो जरूर देखेगा जुलाई मन 2018 में, मैंने यह 4 species के बारे में ब international nitrogen summits, इस तरह की चीज़ें, जो मैं भी कुछ चीज़ें हैं बताने वाला हूँ, इन topics को लेगे आगे बढ़ना, तो आगे के जो वीडियो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, current affairs में, उनमें मैं unit, unit के नाम भी mention करता जाओगा, या आपको यह समझ में आ जाएगा, यह किस unit क अंदर के topics हैं, जो current affairs से जुड़े हुए हैं, आगे बढ़ते हैं, जो यह PPT में आपको पढ़ा रहा हूँ दोस्तों, यह PPT आप मेरे Facebook पेस से जाकर सीधा download कर सकते हैं, वहाँ पर मैं इस वीडियो के अलावा मैं इनके links को वहाँ पर share कर देता हूँ, तो आप जाएए इस PPTs को आप वहाँ से download कर लेजे, बाकि Instagram में भी आप चाहें, तो मुझे follow कर सकते हैं, तो आगे बढ़ते हैं, unit 3 जहाँ पर प्रश्न बनता है, इंडिया ने national REDD plus strategy बनाई है, डेफिनिटी दोस्तों, अब REDD plus पर अगर बात करें, तो REDD plus अप में आप में बहुत ही important प्रश् करें, यानि REDD is the most important, तीन तर्म होते हैं, दोस्तों, एक यहाँ आता है REDD, एक होता है REDD plus, एक होता है REDD plus और plus, आपके वेपर के लिए REDD और REDD plus पर ही important question बनते हैं, plus के बारे में भी बात हो रही है, समय के साथ एक नई चीज भी लादी जाएगी, जिसको हम REDD plus के नाम से भ दिखा हुआ है, reducing emission from deforestation and forest degradation, यानि environment में जो carbon आदिके सर्जन हो रहे हैं, लगातार उनकी मात्रा बढ़ रही है, उनको अगर control करना है किसी भी तरह से, तो हमें वनों की कटाई को रोकना होगा, जो वन कम हो रहे हैं, उनको रोकना होगा, उसका concept है, reducing emission from deforestation and forest degradation, अगर मैं REDD की बात करूँ, तो RED की कहानी सुरू होती है, इसकी पूरा background जाते हैं, तो अर सम्मिट में, रियो सम्मिट में, जो की 1992 में हुआ था, मैं इसका background बता रहा हूँ, finally REDD का बाया, वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा 2005 में, लेकिन इसके background में जाते हैं, अर सम्मिट जो पूरी पृत्वी की सुरक्षा के लिए, उनमें एक declaration, एक document था, रियो declaration, दूसरा forest principle, तीसरा agenda 21, चौथा UNF CCC और पांचमा CBD, ये UNF CCC जो था, दोस्तों, ये जो चौथा document जहां पर मैंने mention किया है, ये gain house gases के emission को control करने के लिए लाया गया था, इसी gain house gases emission लो control करने के लिए UN CCC लाये गया, दोस्तों, ये 1994 में जाकर force में आया था, कब आया था, 1994 में जाकर force में आया था, और इसी के बाद पहला summit हुआ था COP 1, जो 1995 में हुआ था, बाद में इसी summit को लेते लेते, आगे बढ़ते बढ़ते, जब आप पहुँचेंगे, COP 11 में, जो मिलेगा आपको 2005 में और 2005 में जो COP 11 हुआ था, यहाँ पर R.E.D.D. की new पड़ी थी, और इसी R.E.D.D. की जो new यहाँ पड़ी थी, इसी R.E.D.D. में कुछेंगे और add-on करके R.E.D.D. प्लस लाया गया, और R.E.D.D. प्लस जो है, वो दो साल बाद, यानि COP 13 के summit में 2007 में जाकर, जिसको हम Bali में conference हुआ था, जहाँ पर कुछ Bali roadmap बने थे, जिसके बारे में मैंने बहुत सारी informations बताए हैं, यहीं पर J.I.E. के बारे में confirmation हुआ था, C.D.M. के बारे में confirmation हुआ था, और carbon व्यापार, यानि carbon trading के बारे में confirmation हुआ था, J.I.E. को बोलते हैं joint implementation, C.D.M. को बोलते हैं clean development mechanism, और carbon trading को कहते हैं carbon व्यापार, यह चीज़े कभी मौका मिलेगा तो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि यहां current affairs R.E.D. से जुड़ा हुआ है, तो R.E.D.D. जो है, वो R.E.D.D. प्लस बना था, Bali roadmap में, और इसकी पूरी कहानी जो है, इसके लिए पूरा भरपूर अगर international level पे किसी न हुड़ा हुआ है, अर्थार कहीं न कहीं, गीन house gas emission को कम करने की बात यहां की जाती है, और forest को conserve करकर, अब बात करते हैं, इन चीज़ों को लेकर मैंने आपको पूरा background दे दिया, आगे के information में आपको यही facts मिलेंगे, R.E.D.D. जो है, 2005 में, UNFCC के COP11 में, जो conference हुआ था, व करते हैं, नहीं करते हैं, और forest को खतम होने से बचाते हैं, यही R.E.D. का provision था, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं, तो आप carbon sink करेंगे, और carbon की अच्छी खासी मात्रा वाताउन से पौधों के अंदर fix करा लेंगे, precaution relation के द्वारा photosynthesis के मार्धियम से, आगे चलका दो साल बा control करने, mitigating, अदर बोता कम करना, काफी हद तक, deforestation वगरा के द्वारा, और eforestation वगरा के द्वारा हम क्या करने वाले हैं पर, हम gain house emission को इस तरह की चीज़ों को कम करेंगे, यानि environment को sustainable करने की कोशिश करेंगे, अचा यह जो यहाँ पर असल में बात जो हुई है, R.E.D. Plus में इस पेश्टी में आपको बता दूँ, funding के लिए बात हुई है, विकासील रास्टों के लिए, और विकासील रास्टों को जो funding दी जाएगी, वो funding उनके performance के अनुसार, उनके action के अनुसार जो वो ले रहे हैं, उसके हिसाब से उनको funding दी जाएगी, और यह funding कहीं न कहीं वो RED Plus Plus के बारे में, RED का अर्थ क्या है, बता चुका है, reducing emission from deforestation and forest degradation, RED को जब RED Plus में convert करने की बात हुई, तो यहाँ पर दोस्तों funding की बात हुई, ओके, funding की बात हुई, और यह funding जो है generally, वो forest management को करने के लिए है, conservation of forest के लिए है, और carbon sync को बढ़ाने के लिए है, और इसी RED Plus को समय के साथ RED Plus में convert करके हमें biodiversity के area को land को और बढ़ाएंगे और carbon के emission को जो वातोण में है कम करने की कोशिश करेंगे तो ये एक phase है RED से RED Plus और RED Plus के बारे में भी authentic information नहीं है, कुछी ऐसे source हैं जो RED Plus के बारे में बता रहे हैं और RED, RED Plus यानि अगर आप forest वगरा की कटाई नहीं करेंगे हैना, अगर ऐसा नहीं करना है तो कहीं न कहीं इस पर जो कोशिशन पिछली बाद 2014 पंद में पूशा गया था वहाँ पे, हैना, poverty alleviation भी आएगा, यानि कहने का मदब आप गरीवी वगरा को भी दूर करने का प्रयास करेंगे और RED का प्रश्ण मैंने आपको lecture 1 में RED के बारे में कुछ information दिया है अगर आप सुरू से वीडियो देख रहे हैं तो आप काफी बेहतर तरीके से चीज़ों को समझ रहे हैं, आगे बढ़ते हैं भारत ने national RED Plus strategy बनाई है और definitely बनाई है, भारत इसके लिए बहुत अच्छी तरह से प्रयास कर रहा है अगर आप देखे, भारत ने अपना national action plan बनाया है, climate change को लेकर भारत greet India ambition लाया है और भारत जो UNFCC के अंतरगर एक इंडिया एक national determined जो contribution है, जो 2021 से 2030 के बीच में जो विश्व के अलग-अलग रास्ट कोशिश करेंगे गिन हाउस गयास को emission को कम करने के लिए उसका पूरा का पूरा एक framework के भारत ने खुद बनाया है कि भारत किस base year के हिसाब से 2030 तक कितना emission कम करेगा, यानि कहने का तात्वर अंतर रास्टी अस्तर पर जो UNFCC कह रहा है, भारत उसको पूरी तरह से अपना रहा है और वही चीज इंटेंडेंडेंड नेशे डेटर माइन contribution के अंदर भारत ने स्विकृत करके अपना एक target डिसाइड करकर बताया है, आगे बरते हैं इसकी strategy report जो है जो prepare किया है भारत ने, वो Indian Council for Forest Research and Education जो देहरादून में है इसी ने इसके पूरे reports को तयार किया है और जहां पर RED Plus की पूरी strategy जो है बनाई गई है, और कहीं न कहीं दोस्तों कर मैं बात करूँ तो जो Paris Convention हुआ था, UNFCC का जिसको COP21 के नाम से भी जानते हैं जो Paris में हुआ था यहां पर REDD को फिर से support मिला है और इसको action में लानी की बात की गई है और जो भी country है उनपे participate करने की बात की गई है, याद रखेगा RED Plus वगरा जो है, यह generally विकासी रस्टों के लिए है और इंडिया ने prepare किया है अपना है ना, इंडिया has prepared a national RED Plus strategy soon और जो भारत अभी हाली में UNFCC को communicate करने वाला है जो current affairs में news में रहा है इस month में RED Plus में मैंने आपको पहली बता दिया है एक incentive की बात हो रही है विकासी रस्टों के लिए और वो अपने अनुसार जिस हिसाब से carbon को store करेंगे emission को कम करने के लिए carbon emission को कम करने के लिए उस हिसाब से incentive उनको मिलेगा developing countries जो होगा would receive a result based payment for result based actions तो ये भी बता चुका हूँ तो उनके result के आधार पर होगा और हम carbon stock को यहाँ पर बढ़ाने की कोशिश करेंगे definitely carbon stock तभी बढ़ेगा जब diversity में forest या पेडों की संख्या बढ़ेगी आगे बढ़ते हैं unit 3 का एक topic है UNEP से जुड़ा हुआ अभी हाली में भारत के एक economist है जो lawyer भी है जिनका नाम है Satyam S.Triparty Satyam S.Triparty को भी हाल ही में appoint किया गया है Assistant Secretary General United Nation का और साथी साथ इनको जो है वो UNEP का जो office है UNEP जो है उसके UNEP के head भी बनाएगे है Newark office के तो आप यह नाम याद रखेगा Satyam S.Triparty जो के भारत के एक economist भी है और liar भी है इनको as a Secretary General बनाएगे United Nation का जो UNEP के office के head रहेंगे UNEP जो है दोस्तों UNEP एक तरह से बहुत बड़ा role play करता है आपको बताऊं 1972 में एक conference हुआ था 5th June 1972 को जिस conference का नाम है United Nation Conference on Human Development जो Stockholm में हुआ था इसको में Stockholm Conference के नाम से भी जानते है ठीक है और यहीं पर अगर मैं बताऊं इसी conference के बाद ही जाकर 5th June को हम लोगों ने World Environment Day भी खोशिट किया था और इसी के basis पर आगे चलकर एक ज़रूरत महसूस हुई थी और UN ने UNEP की निउडाली थी यानि अगर आप पूछू UNEP के background में क्या है तो Stockholm Conference है Stockholm Conference जो हुआ था है ना इसी आधार पर आगे चलकर United Nation Environmental Program जो हुआ था वो बनाया यून एपी एक संस्था जो UN की है वो बनाया गया था ठीक है जो particularly Environmental Activities से जुड़ हुए जो कारे होती है अंतरास्टी अस्तर पर करती है जो भी विकासी रास्ट वगरा है उनमें different तरह के जो Environmental Policies वगरा और Practices हो है उनको सुचार रूप से चलाने के लिए उनकी मदद भी करती है इवन जितने भी environment जैसे माल लेजे कोई issue है कोई atmosphere से जुड़ा हुआ issue है marine area से जुड़ा हुआ issue है environmental governance और green economy से जुड़े हुए जो भी इस तरह के issues है उनसे जुड़े हुए सारे issues को ये cover करता है और उनको solve करके environment को सुरक्षित रखने का प्रयास करता है UNEP की बात करूँ तो ये funding भी करता है एक तरह से और कई institution organizations को समय समय पर जो summits वगरा होते रहते हैं उनको चलाने के लिए credit भी करता और financial मदद भी करता है आपको मैं बता हूँ UNEP के बहुत सारे achievement है UNEP ने ही IPCC बनाया है ये IPCC की निव डाली है जिसको Intergovernmental Panel on Climate Change के नाम से जानते हैं IPCC में दो संस्थाओं ने मिलकर कारी किया है एक तो World Metrological Organization और UNEP दोनों ने मिलकर Intergovernmental Panel on Climate Change अस्तावीर किया 1988 में आपको पता है ये IPCC का कारे क्या होता है असल में IPCC क्या करता है assessment करने का कारे करता है assessment का मतला होता है ये पूरे अंतरास्टी अस्तरपर सारे रास्टों से data लेता है कि आपके हैं production का level क्या है और उस data के बेस पर पूरी दुनिया के data के बेस पर एक analysis करकर बताता है कि समय के साथ साथ जो green house gas emission है या वादावन में होने वाली problem है वो किस अस्तर तक बढ़ रही है और उसी basis पर जब UNFCCC में जब meeting होती है Kyoto Protocol वगरा की meeting होती है तो countries को लटाड़ा जाता है data जाता है समझाया जाता है कि दोस्त तुम लोग ठीक काम नहीं कर रहे हो या ठीक काम कर रहे हो उनको बताया जाता है हो सकता कुछ countries है ना अधी का mission कर रहे है कुछ countries control कर रहे हो तो overall सबका result लेकर उसके बाद calculation करके जो information दिया जाता है उसके basis पर पताया था सच में क्या प्रयास अंतररास्ती अस्तर पर हो रहा है यानि IPCC अगर नहीं होता तो international level का यह data मौजूद नहीं होता जिसके लिए UNFCC प्रयासरत नहीं होता अगीन हाउस के submission इस तरह की दिक्कोतों को दूर करने के लिए कोशिश नहीं हो पाती UNEP different तरह के implementing agencies वगरा है है ना implement करता है different agencies वगरा को भी है ना उनके कारियों के लिए जैसे global environmental facility है multilateral fund है जो Montreal Protocol के implementation के लिए है है ना जो UN Development Group है इन सब को कहीं ना कहीं UNEP अंतर रास्ती इस तरपर जो हम लोग economy में एक topic पढ़ते हैं green GDP जिसके बारे में economy में हम लोग बात करते हैं green GDP के बारे में भी UNEP नहीं कहा था कि अंतर रास्ती इस तरपर हमें environment को भी GDP के respect में मापेंगे और अभी हाल ही में मोदी सहाब को champions of the earth award मिला है जिसके बारे में आपको मैं आगे के मन्त में बढ़ाऊगा जिस मन्त में उनको ये एवार्ड दिया गया था वहाँ पर मैं आपसे champions of the earth के बारे में detail बात करने वाला हूँ काफी लोगों को ये पता नहीं है कि champions of the earth award आपको लगता है जो सुजलन एजंजी के चेर्में रहे हैं लेकिन मीडिया ने इस हिसाब से चीज़ें मैनेज की कि हमें लगा भारत में आज तक किसी और को मोदी जी के इलाबा नहीं दिया गया आप गलत जानते हैं या आपको मैं उस टॉपिक में पढ़ाऊँगा इसके पले तांतरी को भी मिला है और भी कई इशूज इन से जुड़ो है किस सेरीर फिल्ड में मिलता है छे फिल्ड में दिया जाता है जब इस वन्द के करेंड अफेस पर आऊँगा तब मैं आपको चेंपियंस ओद आर्थ के बारे में युनेस्को के अंतररास्टी जो मैप प्रोग्राम है मैन अन बैस्फियर प्रोग्राम जिसको आप ऐसे कह सकते हैं कि वर्ड नेटवर का बैस्फियर रिजर्व की लिस्ट में रखा गया फिल्हाल ये चीज तो 2016 में ही तै हो गई थी लेकिन इसकी जो फाइनल जो डिसिजन जो भी है वो तीस्वा जो सेशन हुआ था इंटरनेशनल कोडिनेशन काउंसिल का जो मैन अन बैस्फियर कारेकरम के अंतरगत ये चीज जो हो सेशन जो कराया जाता है यहीं पर इंडोनेशिया में 23-28 जुलाई 2018 को ये फाइनलाईज हुआ था यानि ये चीज फिर से न्यूज में आई थी जबकि हमने इसको कंचन जंगा बैस्फियर रिजर्व को फिलहल मिक्स्ट बैस्फियर रिजर्व के नाम से जानते हैं तीन तरह के बैस्फियर रिजर्व हैं पहला नेचुरल है दोस्तों दूसरा कल्चरल है और तीसरा जो है वो मिक्स है नेचुरल कल्चरल मिक्स में क्या होता है नेचुरल और कल्चरल दोनों तरह के फीचर्स पाए जाते हैं हमारे भारत में अभी तक सिर्फ एक ही ऐसा है जो की मिक्स्ट है आगे बढ़ते हैं बास्वियर रिजर्फ में आगे बढ़ते हैं दोस्तों सो यहाँ वे कुछ चीज़ें हैं जो आपको मैंने बता दिया एक तो कंचन जंगा जो बैस्फियर रिजर्फ है वो 11 जो 11 इंटरेशनल लेवल का मैप प्रोग्राम है उसके अंदर है और एक चीज़ और मैंने बता दिया फिर वर्ड हेरिटेस साइट जो है वर्ड हेरिटेस स पालाओ तो थोड़ा कंफ्यूज मत हो जाएगा काफी लोग बैस्फियर रिजर्फ और वर्ड हेरिटेस साइट में कंफ्यूज हो जाते हैं ठीक है तो यह रहा 30th सेशन जो इंटरेशनल कोडिनेशन में जहां पर यह चीज़ें डिसाइड की गई हैं इंडिया जो है 18 बैस पर यहां हो गया और साथ बैस्वियर रिसर्फ हो गया आपको ढमेस्टि यानि भारत के अपने हो गया और 11 अंतराश्ठी अस्तर के हो घैक है फिर मैं बता रहा हूं आपको जो कंचन जंगा बैस्फियर कंस्प्या रिसर्फ में आया था UNESCO के Man and Biosphere प्रोग्राम के अंतरगत ये जो प्रोग्राम है दोस्तों कहीं न कहीं इसके द्वारा यह कोशिश की जाती है कि मानों को environment के साथ जोड़ा जाए उन दोनों को एक दुसरे के साथ जोड़ कर देखने की बात होती है मैं प्रोग्राम के अंतरगत हम natural और social science के सासत economies और education for all human livelihoods के लिए भी कार्य करते हैं यानि यहाँ पर सिर्फ environment ही नहीं environment के सासत समाज, economy, human के livelihood रहने की दिशा आधी सारी चीज़ों को भी सुधारने की कोशिश की जाती है और कहीं न कहीं हाँ पर economic development को भी बढ़ावा दिया जाता है आप ऐसी मुझे बताएं अगर economical development होगा तो लोग लकडियां क्यूं जलाएंगे लोग आसानी से सिरेंडर ले सकते हैं नहीं ले सकते हैं मैं just example देने की बात कर रहा हूँ यानि man and biosphere program में इन सारी चीजों की कोशिश की जाती है एक बात और मैं आपको बतादूं biosphere reserves के बारे में कंचन जंगा biosphere reserves जो है दोस्तों ये एक national park भी है और साथी साथ एक biosphere reserves भी है जो की सिक्किम में पढ़ता है और एक बाता दूं ये जो कंचन जंगा है ये third highest peak पूरे दुनिया में माना जाता है इसके अंदर कंचन जंगा नेशनल पर आपको जो designate हुआ था वर्ड हरिदे साइट 2016 में ये mixed category का world heritage site में आता है ठीक है और 2018 में इसको जो है अंतर रास्टी अस्तर का biosphere reserves जो की map program के अंतर रखते हैं इसको रख लिया गया है ठीक है आगे बढ़ता है biosphere reserves के definitions वगरा यहाँ पर जानने की जूरत नहीं है मैंने आपको ठीक से समझा लिया biosphere reserves के बारे में बात और बदा दूँ यह जो हम conservation करते हैं जो संडक्षन की बात करते हैं biosphere reserves जो हम conserve करते हैं उसके तीन objectives होते हैं पहला एक तो in-situ conservation है जो जीव जहाँ पर मिलता है जो diversity जहाँ पर मिलती उसको वहीं पर conserve किया जाता है दूसरा यहाँ पर sustainable economic development की कोशिश की जाती है और तीसरा यहाँ पर ecological study वगरा को करकर environmental education वगरा को सासा training और research आदिको कर हम कहीं न कहीं जैयर विवित्ता के शित्रों को biosphere reserves के शित्रों को monitor करने की कोशिश करते हैं चीता जो है उसको पुना introduce करने की बात की गई है कुछ अच्छा state है जहाँ मद्यप्रदेश वगरा की बात और यह पिछले वीडियो मैंने मैंने चीता के बारे में बात किया था reintroduce करने के लिए मद्यप्रदेश forest department जो होता है वो national tiger conservation authority को ने लिखा है कि पुना चीता को reintroduce किया जाए जो इस state का नौराधी century है वहाँ के लिए ये प्रोजेक्ट अब बोलू बहुत पहले ही कोशिश की गए थी 2009 में ही करने के लिए और चीता की संख्या बढ़ाने के लिए इस नौराधी century में लेकिन वहाँ funding की कमी होने से ये चीज़ वहाँ successful नहीं हो पाई है ये चीता जिसका animal geologic name है ये एक oldest big cat species है और generally myocene era के आसपास ऐसा मानते है ये इसकी origin हुई है और बड़ी मात्रा में वहाँ पर इसके ancestors रहे हैं ठीक है चीता जो है पुना introduce करने का प्रोग्राम जो है भारत में लैने की बात हुई है ये चूट आफ इंडिया जो देहरादून में है उसने एक एक प्रिपेर भी किया है पूरा का पूरा एक structure बनाया है जहां पर यह structure जो है 260 करून रुपए खर्च की बात थी जो पिछले 6 वर्स पहले ऐसा project लाया जा चुका था और इस तरह के estimation में कहते हैं 25 से 30 करून का area नौरा देही में जो चीता के conservation के लिए बात कर रहे हैं उसके बाहर की wall वेगरा बनाने के लिए अच्छा का सा कर फिलाल आप financial value को ध्यान नहीं देंगे लेकिन मैं आपको बता रहा है इस तरह का project पहले देहरादून में लाया गया बाद में जहां पर 260 करून रुपए खर्च हुआ था उसी तरह का 25 से 30 करून रुपए खर्च कर हमें चीता को बचाने के wall बनाना उनको safe करना उसके लिए नौरा देही सेंचुरी में कोशिश की गई है ठीक है आगे बढ़ते नौरा देही जो सेंचुरी है इसको धिहान रखिएगा आपको मद्रपदेश के area म पूद सकते हैं और यहां पर अगर बात करें इनको hunting करने वाले प्रेवे जो चीता के हैं ठीक है इनको खान चीता को खाने के लिए जो भोजन पदार थे वो चीज़े भी यहां पर अच्छी खासी मात्रा में हैं ओके ऐसा कहते हैं दोस्तों कि इसके पहले भी चीता action plan जो ह है इसके लिए स्वैक्षी ग्रूप से उन्होंने 20 चीता को डोनेट किया था ओके यह कहानी है थोड़ा सा नौरा देही है ना century को लेकर आप इसको ध्यान रखिएगा ओके आगे बढ़ते हैं असल में भारत में जो tiger conservation के लिए काम करता है वो ntca काम करता है national tiger conservation authority जो statuary body है ministry of environment and forest and climate change के अंदर आती है और जिसको wildlife protection act 1972 के अंतरगत बनाया गया था अब इसका सीधा consider समा सकते हैं कि पूरे रास्ट में tiger conservation के लिए कोशिश करता है अपनी guidelines देता है अपनी सलाह देता है और यहाँ पर हम पूरे के पूरे tiger conservation के लिए काम करते हैं और एक committee होती है जो tiger ये conservation क को जो take over करने के बाद रही है कारवे tiger reserve को क्या है ये पूरा issue मैं आपको बताता हूं दोस्तों इस बार कारवे tiger reserve भी news में रहा है जो generally आपको उत्राखंड में नैनितार district में आपको मिल जाएगा हिमालय के foot hills एरियास में 1936 में हैली national park के नाम से अस्ताबीत किया गया था ये ये कारवेट नेशनल पार्ग तकरीवन 521 स्कार किलोमेटर का एरिया है जहां ठीक साथ में साथा हुआ इसके साथ सोनन्दी wildlife century है और यहां पर कुछ reserve forest एरिया भी है जहां पर अगर हम देखें तो कारवेट tiger reserves अस्ताबीत हैं कारवेट अगर देखें तो एक तरह से सिर्फ tiger के लिए नहीं यहां birds भी होते हैं riches bird reason भी है पूरे रास्ट का इसलिए इस एरिया को IBA यानि important bird area भी बोला गया है bird life international के recording bird life international एक तरह क्या NGO है बहुत ही पुराना NGO है एंग्रीजों के जमाने का NGO है जिसने भारत में जैसे अमूर फालकन और कई ऐसे birds हैं जिनके लिए सुर bird life international पर भी 2014 में प्रश्ण UPSC ने प्रारमभी परिक्षा में पूछा हुआ है आगे बढ़ते हैं Odisha to showcase its biodiversity आगे बात करते हैं दोस्तों यहां पर जो world class interpretation center है एक center है जिसको हम कहते हैं दंगामल जो की generally भीतन करीगा नेशनल पार्क में पढ़ता है यहां पर generally हम crocodile के protection और उसक पर कोशिश करने करने के लिए जो कि वहां पर जो crocodile होता है वो mangrove diversity में होता है तो अगर mangrove की diversity को हम preserve करेंगे तो crocodile को हम उस area में protect करेंगे इसके लिए Odisha government ने एक अंतर रास्ते अस्तर का एक केंद्र बनाने की बात की है जहां पर यहां पर बोला गया है यानि यह पूरी त आपको मिलेगा घडियाल बगरा कहां वो आपको मिलेगा चम्बल में ठीक है आगे बात करते हैं यहां पर तकरीबन इंटीगेटेट कोस्टल जोन मेनेजमेंट प्रोजेक्ट है जो अपर पूफ किया गया है जहां पर तकरीबन तीन करण रुपए खर्च करने की बात जो है वो ग्रीन मैंगरूप के लिए माइगरिटीव बर्ट के लिए कच्चमों के लिए जो जो एशुरी वगरा में जो क्रोकोडाइल होते हैं उन सब के लिए यहां पर आप चाहो अगर आप भूमना चाहो अगर आप जाना चाहो तो यह चीज़ेटें आपको अहां पर बहुत आयत में दिखेंगी, 70% अगर हम देखें कंखी का जो एस्चुराइन या सॉल्ट वर्टर क्रोकोडाइल है, वो यहीं पर आपको मिलता है, यह प्रोजेक्ट इसके बारे में सुरुवात 1975 से ही कर दी गई थी, बावला प्रोजेक्ट जो है वो दंगामल में है, यह भी उनको मतलब संरक्षण की कोशिश की जाले नहीं, कहने का मतलब है इस बावला प्रोजेक्ट जो की डंगामल जो है, यह जगह याद रखेगा, बावला उडिया में, बावला का मतलब होता है, साल्ट वाटर क्रोकोडाइल, तो बावला प्रोजेक्ट जो है, जो डंगामल म यही इसका key point है जिसको आप याद रखेंगे घडियाल के बारे में कुछ information हैं कुछ facts हैं जो एक बार मैं आपको बता दूँ critically endangered में आता है घडियाल को गेवियल या fish eating crocodile के नाम से भी जानते हैं यह इस जनरली जिस जिन नदी है तर्षकाता की आपको गरियाल अच्छी कासी मात्रा में में मिलेंगे और नैपाल की जो रापती नरायिनी रिवर है ठीक है यहां पर भी आपको गरिय। अच्छी कासी मिले घडियाल को सुन झालम और घडियाल पोजट्जेट जो है वह 1975 से शुरू किया गया जिसके लिए भारत सरकार, UNDP, United Nation Development Fund और Food and Agriculture Organization मिलकर कारे कर रहा है जहां इनके breeding वगरा का ध्यान दे रहा है, इनके X वगरा जो हो रहा है उनको बचा कर और उनसे नए घड़ी आल की उत्पत्ती हो, इसके सरक्षन के लिए प्रियास हो रहा है International Nitrogen Initiative के बारे में बात करते हैं Nitrogen के बारे में बात करूँ दोस्तों, तो यहां पर इसलिए यह चीज़ न्यूज में आई है क्योंकि भारत के एक बैग्यानिक है, जिसका नाम है Nandula Raghuram Nandula Raghuram को अभी as a elected chair है, जो International Nitrogen Initiative है उनको बनाया गया है, उनका चुनाव किया गया है, चेयर परसन उनको बनाया गया है International Nitrogen Initiative का, जो एक policy making body है, जो Nitrogen की take care करती है बता दों इसके बारे में, आपको एक information बता दूं, Nandula Raghuram के बारे में यह पहले ऐसे Indian है, या Asia के पहले ऐसे व्यक्ति है, जिनको INI का चेयर परसन बनाया गया है INI का मतलब होता है International Nitrogen Initiatives International Nitrogen Initiative एक अंतरास्टी प्रोग्राम है, जिसकी सुरुवाद 2003 में की गई थी हो जिसका sponsorship जो करता है, वो Scientific Committee on Problems on the Environment यानि स्कोप और International Geosphere Biosphere Programs दोनों के द्वारा इसका sponsorship होता है इसका मुख एम क्या होता है, कि जनरली जो Nitrogen है, उसके benefit को जितना जाला से ज़ादा हम कर सकें उसको हम यहाँ पर उसको optimize करें, उसको जाला से ज़ादा उसका फायदा Nitrogen का लिया जा सके और Nitrogen के negative भी होते हैं, उस negative कौम काफियत तक minimize कर सकें, जिसे human health को कोई problem ना हो, यह पूरा purpose है, International Nitrogen Initiative का यहाँ इनाई जो है, वो उसके एक steering committee होती है, जिस पूरी चीज़ को regulate करता है यहाँ पर एक chair person होगा, सासाच 6 ऐसे original directors होते हैं, अफ्रीका, यूरोप, लाटिन अमेरिका, नौथ अमेरिका, साउट एशिया और एस्ट एशिया से, आयनाई हर 3 साल में एक conference करता है और different तरह के ideas और एक दूसरे के साथ knowledge वगरा को nitrogen issue से जुड़ो है जो information होते हैं, उनको share कराने की बात करता है यहाँ अंतर रास्टी अस्तर पर nitrogen से जुड़ो है जो भी information होते हैं, उनको share किया जाता है, यहाँ इसके अंतरगर और कुछ चीज हैं और बात करते हैं, nitrogen के लिए के दोस्तों, तो nitrogen जो है, ठीक है, इसकी सुरुवात अगर मैं बोला जाकर हम origin of life पर जाते हैं, तो कहते हैं, सुरुवात में जो nitrogen इस प्रित्वी पर आये थे, वो lightning and thundering की वज़ा सराये थे यानि प्रित्वी पर जब जीवन की उत्पती हो रही थी, जब nitrogen से ammonia का निर्माड हो रहा था, तो सुरुवात में जो nitrogen थे, वो आये थे, वो कहां सराये थे, वो आये थे दोस्तों, आपका clouding and thundering से, यानि clouding and thundering बादल जमक गरजने से, चमकने से, जो nitrogen, oxide पर पित्वी प कर रहे थे, और यहीं जो nitrogen वगरा, वाताउन में निकल रहे हैं, या वाताउन में आ रहे हैं, उन्हीं को फिर से nitrogen को ले लिया जाता है, है ना, और ये कहलो कि आप, अगर एक nitrogen की cycle होती है, जहां पे कुछ procedure चलते हैं, जैसे nitrogen, ammonification, इससे nitrogen को fix कर दिया जाता है, पौधे के अ आ रहा है, आगे बात करते हैं, human ने कहीं ना कहीं, आज nitrogen का जो balance है, जो nitrogen fix हो रहा है, फिर atmosphere निकल आ रहा है, उसको imbalance कर दिया है, यानि उसको बदल दिया है, जो की बहुत ज़्यादा खतर ना गया, और ऐसी चीज़ें जो सुरू हुई है, generally, वो 1960s के बाद से ऐसी चीज़ वेगेरा का है, वो कहीं न कहीं health को problem करता है, और ecosystem को भी पूरे worldwide बात करें, तो प्रभाव डालता है, जो nitrogen होते हैं कहीं न कहीं दोस्तों, उसकी वज़े से higher concentration of ozone in the lower stratosphere बढ़ जाता है, अगर आप tropospheric ozone ozone के बारे में जानते हैं, tropospheric ozone ozone में nitrogen oxide की मात्रा होती है, यानि यही आगे जलकर tropospheric ozone ultraviolet light के presence में बनाता है, volatile organic compound के साथ मिलकर, तो volatile organic compound on NOx in the presence of sunlight मिलकर बनाते है, tropospheric ozone जो की छोब मंदल में हमारे अगल पगल मौजूद ozone है, जो बहुत जादा खतरनाक होते हैं, तो यह आपको एक difficult task बता रहा है, निगटी, दूसरा कह रहा है कि जो coastal ecosystem वगएरा है, व वो बारिस के साथ, वो बारिस होने से क्या होता है, वो निकल कर आ जाते हैं, तालाव और जीलो में, और यहाँ पर इससे potion की मात्रा बढ़ जाती है, यानि fertility factor बढ़ जाता है, जिसको हम कहते हैं, eutrophication जिसकी वज़ए से उपर पौधे बहुत जादा हो जाने से, अंदर आप देखो तो कहीं न कहीं acidification के form में भी अगर बारिश होती है, या कुछ इस तरह की दिक्कते होती हैं, तो ये nitric acid वगरा के form में भी forest को बरबाद करता है, मृदा अगर soil है तो उसकी pH को बदलता है, fresh water, steam और lakes हैं, तो उसके भी pH अगर acid गिरने से उसका nature खराब होता है, और diversity को भी प्रभाव डालता है, nitrous oxide जो एक तरह के greenhouse gases भी है, वातवन के temperature बढ़ाते भी है, nitrogen कहीं न कहीं जहां एक तरह global warming करता है, वहीं stratospheric ozone के depletion भी करते हैं, यानि जो छोब मंडल के उट पर समताप मंडल होता है, जहां पर तरहीं 20-22 km के height पर ozone के layer होती है, और आसपास वहाँ पर ozone का च्रण भी करता है, कभी मौका मिला तो आप मेरे videos बगरा देखना या मेरे books पढ़ना मैं आपको बताऊंगा, ozone depletion दो reason से होता है, एक natural causes से होता है, और एक anthropogeny causes से होता है, natural जहां मानो खुझ जिम्मेदार है, और anthropogeny जहां मानो जिम्मेदार है, तो natural cause में ए ना, noxies होते हैं, और hydroxyl radical होते हैं, nox का मतलब दोस्त, NO, NO2 ये सारे, और hydroxyl radical मतलब OH, ये प्रकरती में बहुत सारे सोतों से निकलते हैं, और ये चले जाते है, natural cause रूपर stratosphere में जाके, ozone शरण का काम करते हैं, तो ये stratospheric ozone depletion हैं, इसके बारे में मैंने आपको समझा दिया यहां पर भी nitrogen की ही radicals होते हैं, जो खतर नाक हैं, जो इस तरह की दिक्कते करते हैं, और anthropogenic region से भी वात्मा में बहुत सारे noxies निकलते हैं, जो मानोद्वारा जो भी ओजोंचन का कारी करते हैं, आगे बात करते हैं, अगला unit 9 में जहां पर अभी हालनी में 3D printer से आधारित coral reefs को निर्माड किया गया है माल दीप में और corals को बचानने की कोशिश की गई है, जो कि coral जो सुरक्षित होते हैं, वो बाहर के calcareous cover की वज़ा से होते हैं, जो कि काफी hard होता है, जिसकी वज़ा से अंदर soft जीव जो होते हैं, वो सुरक्षित रहते हैं, आए दोस्तों थोड जो समर आइलेंड जो है माल दीप में वहां पर बनाया गया है, और यह एक नई तकनीकी है चाहां पर हमने coral reefs को वार्मिंग क्लाइमेट से बचाने की कोशिश की है, यानि एक ऐसा पहले है जो इस माल दीव एरिया में, समर आइलेंड जो स्थान है, वहां पर समर में coral को परने के पेशे दोस्त बहुत रीजन होते हैं, मैं भी इन चीजों को थोड़ा और आगे आपको बता रहा हूं, पहले यह facts पढ़ लेते हैं, जिसकी वैसे coral current affairs में रहे हैं, आटी पिशर जो reef है, जो 3D printers के base पर बनाया जा रहे हैं, जनरली ceramics वेगरा के बने होते हैं, और यह ceramics exactly वैसा ही होता है, जैसा कि पूरा calcium carbonate जो natural corals में बाहर की cover बनती है, यह ceramics ही होते हैं, जो यहाँ पर बनते हैं, ceramics को जो structures होते हैं, जनरली वो original structures होते हैं, मालदीस में जो पाया जाता है, exactly उसी तरह के होते हैं, जो की real coral होते हैं, जो मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, ठीक है, यह चीज जो हमने ceramics को जो बनाये हैं, वो summer island, blue lagoon जो जगह है, उस जगह पर हमने सारी चीज़ें होने पर temperature बढ़ जाने से, वहाँ पर different तरह के जो chemical बगरा ocean में आकर मिलते हैं, नदियों बगरा के तुरू, उनसे corals लगातार मर रहे हैं, तो कहीं न कहीं उनका safety net है, जो corals का हमने बनाया है, उनके बाहा की cover से, और corals को बचाने की कोशिश की है, अगर हम background में जाते हैं, दोस्तों, तो corals में एक term आता है, आपके UPSC में भी पूछा गया है, corals और एक term और आते सो कहते हैं, coral bleaching, coral bleaching को आप हिंदी में कहले जाए, इसको विरंजत के नाम से जाते हैं, corals में मैं थोड़ा 5 मिनिट का discussion और 2-3 मिनिट का और discussion कर देता हूँ, corals जो होते हैं, वो associations हो प्लस, algae के साथ sealant rates के member होते हैं, और sealant rates के member के साथ हो सकता है, कुछ molluska group के भी समुँ हो, sealant rates और molluska ये animal group के सदसे हैं, और algae जो है, वो plant का सदसे है, इन दोनों के plus plus सामन जासे से, जिसको हम symbolic relation कहते हैं, या आपसी साचर कहते हैं, sympathetic relation कहते हैं, plus plus association की वाज़े सी, दुन colors के होते हैं और corals के जो color होते हैं दोस्तों वो alga के कारण होते हैं क्योंकि शैवाल दुनिया में विभिन रंगों के होते हैं विभिन colors के होते हैं अब इन associations में generally क्या होता है जब global warming होती है या कोई अमलब अगर नदी में आता है या या acidification अगर नदियों में या ओशनों में होता है समुंद्रों में होता है अमलियता बढ़ती है global warming होने से जब CO2 का level बढ़ता है वाटर में मिलकर ये carbonic acid बनाता है ये सब कहीं न कहीं इसके algae को मारते हैं और algae जो खाफी sensitive होने से अगर मरते हैं तो उसका मतलब होता है कि coral की समाप्ती यानि coral मर रहे है अब वही पर चीज़े लिखेगे rising of the temperature या mass bleaching events इस तरह की घटनाएं जो होती है इन घटाओं से सुरक्षित रखने के लिए corals को हम generally ये 3D based corals बना रहे हैं जहां पर हम corals को काफी हद तक सुरक्षित रख सकते हैं और बाहर का जो calcareous wall होगा calcium current का बना हुआ वो काफी कठोर होगा उसके अंदर corals गुरी तरह से सुरक्षित रहेंगे coral हमेशा group में होते हैं इसके जनरी दोस्तों तो coral polyp के नाम से भी जानते हैं इसके कभी कहीं पर coral polyp लिखाओ polyp हो था बहुत सारे many हैं आप तो confused मत कीजेगा theoretical part के लिए जैसा कि मैं आपसे हमेशा बोलता हूँ और contemporary issues के लिए जितना भी संभव है इस book में सारी जीज़ें cover की गई हैं आप बिलकुल भी English और Hindi मादन के विद्यार थी इस book को पढ़ना न भूलें ये ग्यानवर्ड.com और Amazon.com पे ये book उपलब्ध है तो thank you everybody comment box में अपना message अपना information लिखना मत भूलिएगा किसी तरह कोई doubt हो तो बिलकुल बताईएगा so thank you everybody अपना खियार रखेगा बाई